Assalamu alaikum my name is Roshri Rauf and welcome to my channel आज की इस वीडियो में स्टार्ट करें हैं exercise number 2.7 completely introduction को discuss करेंगे जो basic concept आपको जरूरी चाहिए वो इस तमान तर concepts में इस वीडियो के अंदर discuss करूँगे क्यों कोई problem हो comment section में जरूर पूछिएगा so first of all देख लेते हैं पहली चीज जो हमें discuss करनी हैं वो है operations अब operations होते हैं दो तरहां के एक हैं unary operations और दूसरे हैं binary operations unary operations ऐसे operations को बोला जाएगा जो एक single value के साथ काम करते हैं और binary operations ऐसे operations को बोला जाएगा जो दो values के साथ काम करते हैं अब जूनरी अप्रेशन कोन से हो सकते हैं अगर मुझे स्क्वेर रूट फॉर फाइंड आउट करना है तो आंसर आएगा टू बेसिकलिए मुझे सिर्फ एक ही वैल्यू की जरूओ थी इसका मतर यह हुआ कि स्क्वेर रूट जो है बेसिकलि जूनरी ओप्रेशन है बाइनरी ओप्रेशन जो दो वैल्यू के साथ काम करते हैं अगर मुझे अडीशन का आप्रफॉर्म करवाना है तो मुझे दो वैल्यू चाहिए तब भी मैं अडीशन परफॉर्म कर सकती हूँ वन्हा नहीं कर सकूंगे इसका मतब यह हुआ कि यह binary operations है अब next two चीज हमें discuss करनी है वो है properties of binary operations अब binary operations को basically represent किया जाता है एक star के साथ आप इस तरह का star भी लगा सकते हो आप इस तरह का star भी लगा सकते हो यह है basic binary operations के symbols ठीक हो गया अब commutative property का मतब यह है कि आप कोई से भी दो numbers लो किसी भी एक set से for example हम let कर लेते है let set s ठीक है मैं s में से कोई से भी दो numbers उठाती हूँ for example मैं ले लेती हूँ a और b यह दोनो numbers belong करते हैं हमारे set s से अब अगर मैं इन दोनों के तर्मियान कोई भी binary operation पर फॉर्म करवाती हूँ binary operation एक चीज़ का खास क्या रखने है आपने addition को भी हो कह सकते है multiplication को भी subtraction को भी division को भी modulus को भी less than को भी greater than को भी मतलब कि तमाम तर ऐसे operations जो दो values के साथ काम करते हैं वो binary operation कहलाते हैं यह just मैं denote कर रही हूँ क्योंकि यह binary operation है यह जो star है यह basically binary operation के लिए अब अगर मैं a star b करूँ चाहिए मैं b star a करूँ answer मेरे पास दोनों सूर्तों में बिल्कुल सेम आना चाहिए for all a b belongs to s अगर तो यह दोनों equal आ जाएंगे तो मैं कहूंगी commutative property मुझूद है अगर यह दोनों equal नहीं आते हैं तो मैं कहूंगी commutative property मुझूद नहीं for example अगर मैं s में से values ले ले लेती हूँ 1 और operation जो perform करवाना है वो है plus का तो 1 plus 2 and 2 plus 1 answer is 3 ठीक है दोनों सूर्तों में answer 3 आया है इसका मतल यह हुआ कि commutative property with respect to addition exist करती है next जो property मैं discuss करने जा रही हूँ वो है हमारे पास associative property अब associative property basically क्या है इसमें हमें लेनी है तीन values commutative property में हम दो values के साथ काम करे थे associative property में हम तीन values के साथ काम करेंगे अब let कर लेते हैं कि किसी set में से मैंने तीन values ले जो के हैं A, B, C ठीक हो गया A, B, C इनके दिनम्यान में ने operation परफॉर्म करवाना है binary operation ठीक है associative property का मत्तब यह है कि इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि मैं पहले कौन सी दो values को solve करूँ चाहिए मैं पहले A, B को solve करूँ या चाहिए मैं पहले B, C को solve करूँ answer equal ही आएगा अगर तो answer equal आजाए तो मैं बोलोंगी कि associative property मुझूद है और अगर equal नहीं आएगा तो associative property मुझूद नहीं next आगी हमारे पास identity अब identity में आप अच्छी तना से जानते हैं कि जब हम with respect to addition काम करेंगे तो हमारे पास identity की value होती है 0 और जब with respect to multiplication काम करते हैं तो identity की value होती है 1 अब identity का basic की नहीं मतलब यह है कि अगर आपके पास एक element मुझूद है for example A ठीक है आप कोई bind operation for example addition या multiplication पर फॉर्फॉर्म करते हो E stands for identity ठीक है यह E जो है यह identity की value को represent कर रहे है equal आना चाहिए E star A के then equal to A करवादो या multiply करवादो तो original number पर कोई फर्क नहीं पढ़ना चाहिए मैंना आपको बोला था identity का मतलब उत्तर शनाख्त यानि कि अपनी पहचान एक ऐसी value जिसको आप किसी भी element में add करवा और उस element की identity उस element की शनाख्त पर कोई फर्क ना पढ़े उसको बोला जाएगा कि यह identity की value है addition के लिए वो 0 होती है इसकी reason यह है कि अगर मैं 1 की जगा A की जगा 1 लिख लूँ binary operation की जगा plus लिखती हूँ addition के लिए हासे ना और identity की value है 0 so 1 plus 0 answer is also 1 यानि के original value पर तो कोई फर्क नहीं पढ़ा इसलिए हम इसे बोलते हैं कि यह identity की value है next आगे है हमारे पास inverse अब inverse with respect to addition का मतब है science बदल देना for example अगर मेरे पास 2 मौझूद है inverse with respect to addition का मतब है minus 2 अगर मेरे पास मौझूद है 3 तो इसका additive inverse होगा minus 3 इसी तरह से अगर with respect to multiplication बात कीजए तो अगर मेरे पास 2 मौझूद है इसका multiplicative inverse होगा 1 over 2 अगर मेरे पास 3 मौझूद है तो इसका multiplicative inverse होगा 1 over 3 clear अब देख लेते हैं कि इसमें basically हमें बोला क्या जाएगा हमें बोला जा रहा है कि अगर हमें एक element लेते हैं A किसी भी set में से और इसके दर्मियान और A और A के inverse के दर्मियान हम एक binary operation पर फॉर्म करवाते हैं तो जो हमेरे पास answer आए A inverse star A करवाने की सूरत में वो equal होना चाहिए identity के identity का मत्तब यह है कि अगर आप with respect to addition करवा रहे हो तो यहाँ पर E जो है वो equal आना चाहिए 0 के और अगर with respect to multiplication करवा रहे हो तो E का answer होगा 1 यानि कि दो ऐसी values जिनके दिम्यान आप को binary operation पर फॉर्म करवाते हो और answer की सूरत में आपके पास identity आ जाती है तो आप बोलोगे कि inverse exist करता है और अगर answer हमारे पास identity की सूरत में ना आये तो इसका मतलब यह होगा कि inverse exist नहीं करता next जो property हमारे पास last वाली मुझूद है वो है clear property अब clear property का basic मतलब क्या है clear property का मतलब यह है कि अगर आपने दो elements लिए A और B किसी set में से for example आप ले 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 natural numbers के set में से आपने दो elements लिए है अब अगर आप A प्लस B करवाओ तो इसका answer भी natural numbers में मौझूद होना चाहिए अगर मौझूद होगा तो हम कहेंगे clear property exist करती है अगर मौझूद नहीं होगा तो हम कहेंगे clear property exist नहीं करती इस plus की जगा आप star लगा सकते हैं इसकी reason यह है कि यह binary operation को show करेगा plus minus multiply devian आप हर एक operation के लिए इस property को check कर सकते हैं इसी के साथ हमारी properties जो है वो complete हो चुकी है binary operations की कोई problem हो कोई confusion हो comment section में ज़रूर पूछिएगा next video में इंशाला ताला exercise no.2.7 का question no.1 start करेंगे thank you so much for watching Allah Hafiz